जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे सकट चौथ व तिल चौथ की संपूर्ण व्रत विधि के बारे में। इस दिन प्रसाद में आपको भगवान जी को क्या भोग लगाना चाहिए और चंद्र पूजन की विधि क्या है और सकट चौथ का व्रत आप क्या खाकर खोलें और इस दिन आपको क्या खाना चाहिए। और इसके अलावा हम बात करेंगे सकट चौथ के दिन आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। इस वीडियो के माध्यम से आपको सकट चौथ एवं तिल चौथ व्रत की संपूर्ण जानकारी मिलेगी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे YouTube channel world best magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हर माह में दो चतुर्थी तिथि आती हैं, एक शुक्ल पक्ष में जिसे विनायकी चतुर्थी कहते हैं और दूसरी कृष्ण पक्ष में जिसे sankashti chaturthi कहा जाता है। लेकिन सभी में माघ माह की sankashti chaturthi का विशेष महत्व माना गया है, जिसे ही सकट चौथ, संकटा चौथ, tilkut chauth व माघी चौथ के नाम से जाना जाता है। आपको बता दें कि संकष्टी का अर्थ होता है संकटों का हरण करने वाली चतुर्थी। इस व्रत में भगवान गणेश की पूजा की जाती है। महिलाएं अपने पुत्रों की दीर्घायु और खुशहाली के लिए यह व्रत रखती हैं और रात में चंद्र दर्शन करने के बाद ही इस व्रत को खोला जाता है। रात्रि में चंद्रोदय के बाद चंद्रमा को अर्घ देकर व्रत का पारण किया जाता है। इस दिन गणेश जी की पूजा करने से सारे संकट दूर हो जाते हैं। चलिए अब बात करते हैं सकट चौथ व तिल चौथ की पूजा विधि के बारे में। दोस्तों, इस दिन आप प्रातःकाल सुबह जल्दी उठकर घर की साफ सफाई कर लें और स्नान करें। ध्यान रखें कि इस दिन तिल का उपटन लगाकर स्नान करें या फिर अपने नहाने वाले पानी में काले तिल मिलाकर बाल धोकर स्नान जरूर करें। और इस दिन व्रती को लाल रंग के वस्त्र धारण करने चाहिए। अब इसके बाद गणेश जी की पूजा करें और अपने दाहिने हाथ में जल, पुष्प, अक्षत लेकर व्रत का संकल्प लें और भगवान से प्रार्थना करें कि आज आप पूरी श्रद्धा भाव से उनका व्रत एवं पूजन करेंगी। वो आपका व्रत सफल करें और आपके परिवार की रक्षा करें। इसके बाद पूरा दिन आप मन ही मन में गणेश जी के नाम का जाप करते रहें, उनका नाम लेते रहें। आपको बता दें कि वैसे तो यह व्रत निर्जला किया जाता है, लेकिन जो महिलाएं बीमार हैं, अस्वस्थ हैं, तो वह इस व्रत को फलाहारी भी कर सकती हैं। आप सुबह पूजा करने के बाद चाय, जूस, दूध, पानी व फल वगैरह ले सकती हैं।
अब आप शाम के समय पुनः स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। ध्यान रखें, आप पूजा के समय अच्छे से श्रृंगार करके तैयार होकर ही पूजा करें। अब पूजा स्थल के लिए ईशान कोण यानी उत्तर पूर्व दिशा का चुनाव करें। सबसे पहले पूजा स्थल को गंगा जल छिड़क कर शुद्ध कर लें। सभी पूजन की सामग्री एक जगह एकत्रित कर लें, उसमें भी गंगा जल छिड़क कर उसे भी शुद्ध कर लें। अब आप एक लकड़ी की चौकी या पटा रख लें और उसके ऊपर लाल या पीले रंग का वस्त्र बिछा लें। अब इसके ऊपर आप गणेश जी की मूर्ति या फोटो स्थापित कर दें। आपको बता दें कि कहीं-कहीं लोग मिट्टी की भी गणेश जी की मूर्ति इस दिन बनाकर पूजा करते हैं और साथ ही शिव पार्वती की ऐसी फोटो रख लें जिसमें माता पार्वती ने गणेश जी को गोद में ले रखा हो। अब भगवान गणेश जी को पीले वस्त्र पहनाएं और माता पार्वती जी को लाल वस्त्र। और इसके बाद आप कलश की स्थापना करें। एक कलश में शुद्ध जल व गंगा जल, अक्षत, सुपारी, एक हल्दी की गांठ और सिक्का डालकर थोड़े से चावल के ऊपर स्थापित कर दें। फिर आम के पत्ते लगाकर चावल भरी कटोरी से ढक दें और उसके ऊपर दीप प्रज्वलित कर दें। ध्यान रखें कि कलश के मुख पर मौली बांध लें और कलश पर स्वास्तिक का चिन्ह भी बना लें। साथ ही एक पान के पत्ते पर गौर की भी स्थापना कर लें। अब सभी भगवान की विधिवत पूजा करें, उन्हें जल, अक्षत, रोली लगाएं। भगवान शिव जी को चंदन लगाएं, माता पार्वती जी को सुहाग का सामान चढ़ाएं, फूल माला पहनाएं। गणेश जी को ओम गण गणपतये नमः मंत्र का जाप करते हुए 21 दूर्वा चढ़ाएं। इससे आपको बेहद लाभ मिलेगा। और पान सुपारी अर्पित करें। फल में आप अमरूद, गन्ना, शकरकंद चढ़ाएं। बस ध्यान रखें कि शकरकंद आप उबली या भुनी हुई अर्पित करें। और नैवेद्य में तिल गुड़ के बने लड्डू का भोग लगाया जाता है। धूप दीप जलाकर सभी की विधिवत पूजा करें। इस दिन तिलकुट का पहाड़ या बकरा भी मनाया जाता है। तिल को अच्छे से कूट कर भून कर गुड़ मिलाया जाता है। अब जो तिलकुट का पहाड़ है या बकरा है उसकी भी पूजा करें, उसे भी रोली अक्षत अर्पित करें, धूप दीप दिखाएं। अब आप थोड़े से काले तिल और दूर्वा व पुष्प हाथ में लेकर सकट चौथ व्रत की कथा सुनें। इसके बाद आप चौथ माता व गणेश जी की आरती करें और हाथ जोड़कर भगवान से संतान की सुख समृद्धि के लिए प्रार्थना करें और उनकी रक्षा की कामना करें। अब पूजा संपन्न होने के बाद जो तिलकुट का बकरा बनता है उसकी गर्दन घर का बच्चा काट देता है। ध्यान रखें, आप अपने बच्चे को पूजा स्थल पर बुलाकर भगवान का आशीर्वाद लेने के लिए जरूर बोलें और उसे भी आरती दें और उसके दाहिने हाथ में रक्षा सूत्र बांधकर उसके माथे पर तिलक जरूर करें।
और अब बच्चों को अपनी माँ के चरण स्पर्श करके उनका आशीर्वाद भी लेना चाहिए। और इसके बाद जब चंद्रमा निकल आए तब चंद्रमा को अर्घ दें। इसके लिए आप एक कलश या लोटे में शुद्ध जल, गंगा जल व कच्चा दूध मिला लें। अब उसमें रोली, काले तिल, पुष्प आदि मिलाकर चंद्रमा को अर्घ दें, धूप दीप दिखाएं और चंद्रमा से अपने घर परिवार की सुख शांति के लिए प्रार्थना करें। अब पूजा समाप्त होने के बाद घर के सभी बड़े बुजुर्गों के पैर छूकर उनका आशीर्वाद लें। या कहीं-कहीं इस दिन सास को बायना दिया जाता है तो आप तिल के लड्डू के साथ कुछ पैसे रखकर अपनी सास को देकर उनका आशीर्वाद जरूर लें। इसके बाद आप सबसे पहले प्रसाद में जो शकरकंद चढ़ाई थी उसे खाकर अपने व्रत का पारण करें और इस दिन आप तिल गुड़ के लड्डू भी अवश्य खाएं। फिर इसके बाद आप फलाहारी भोजन कर सकती हैं। इसमें आप साबूदाने की खिचड़ी, खीर या कुट्टू व सिंघाड़े के आटे की पूड़ी सब्जी भी खा सकते हैं। और अगले दिन सुबह ही पूजा करने के बाद अन्न को ग्रहण करें। लेकिन अगर आपके यहाँ रात में ही भोजन कर लिया जाता है तो आप पूजा के बाद पक्का भोजन खा सकती हैं। आप वैसे ही करें जैसे कि आपके परिवार की परंपरा है। और दोस्तों, इस दिन आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार दान भी अवश्य करें। आप तिल गुड़, कंबल, वस्त्र या धन आदि का दान करें। और एक बात बता दूं कि व्रती को इस दिन झूठ नहीं बोलना चाहिए, लड़ाई झगड़ा भी नहीं करना चाहिए। और ध्यान रखें कि दिन के समय इस दिन भूल कर भी ना सोएं। साथ ही इस दिन पूर्ण ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए और किसी की चुगली भी ना करें, अन्यथा आपको व्रत का फल नहीं मिलता है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।